Hello friends, welcome to Security Vision channel और मेरा नाम अभिषेक स्वामी है। आज हम कुछ इंटरेस्टिंग बात करने वाले हैं SQL Server से रिलेटेड। जी हाँ, काफ़ी डिमांड आई है कि SQL Server जब हम इंस्टॉल करते हैं या फिर इंस्टॉल करने की क्या प्रीरिक्विजिट होती है और एक बार इंस्टॉल कर लेते हैं तो काफ़ी चैलेंजेस आते हैं। आप सभी की प्रॉब्लम्स को मैं सॉल्व करता हूं यहाँ पर। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उसके पहले मैं आपको बताता हूँ कि मैंने windows server two thousand twelve R two पे लॉगिन किया है और यहाँ पर मैंने SQL Servers को इंस्टॉल किया है। ओके, सो SQL Server में मैंने डाउनलोड कर लिया है। डाउनलोड करने के बाद मैंने उसको इंस्टॉल किया है और इंस्टॉल करने के साथ ही साथ यहाँ पर मैंने SQL Server Management Studio, मैं यहाँ पर आपको अगर दिखाता हूँ, सो मैंने Microsoft S Q L Server Management Studio पे लॉगिन किया है, मतलब ओपन किया है और यहाँ पर मैं अभी विंडोज़ ऑथेंटिकेशन से आऊँगा। तो सिंपल है, SQL Server two thousand sixteen आपने इंस्टॉल कर लिया है। इंस्टॉल करने के बाद आपको सर्वर मैनेजमेंट स्टूडियो भी डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है। बहुत ही आसान है डाउनलोड करके इंस्टॉल करना। मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा and then you can do that. Okay, so यहाँ पर जब आप करते हैं तो by default you know server two thousand जब आप SQL Server इंस्टॉल करते हैं, इंस्टॉल करने के बाद आपको you know first login credential वगैरह पूछता है तो आप वो डाल सकते हो। और जब मैनेजमेंट स्टूडियो में लॉगिन करते हो so by default Windows authentication आपका आ जाता है। SQL Authentication आपको क्रिएट करना पड़ता है but Windows authentication by default आता है। तो मैं यहाँ पर इसको कनेक्ट पे क्लिक करता हूँ एंड आप कनेक्ट हो गए, मतलब as a Windows authentication Windows administrator आपने लॉगिन कर लिया है आपके SQL Server पे। ठीक है, अभी यहाँ पर मैं मेरा काम स्टार्ट होता है मेन डेटाबेस क्रिएट करने का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि कुछ डेटाबेस मेरे यहाँ पर, अभी यहाँ पर कुछ मेरा डेटाबेस क्रिएट नहीं है। अभी जैसे मेरे को कुछ डेटाबेस क्रिएट करना है, राइट। सो मेरे पास रिक्वेस्ट आती है कि बॉस मेरे को एक डेटाबेस क्रिएट करके दो एज एन एडमिनिस्ट्रेटर। कोई एप्लीकेशंस का एडमिनिस्ट्रेटर रहेगा, उसको कोई एप्लीकेशंस को इंस्टॉल करना रहेगा, इंस्टॉल करने के लिए उसको डेटाबेस कहीं रखना रहेगा। तो एप्लीकेशन के इंस्टॉल के टाइम पे वो पूछेगा कि डेटाबेस, तो SQL Database पूछेगा। तो आपका डेटाबेस का नाम क्या होना चाहिए और उस डेटाबेस को ऑथेंटिकेट करने के लिए क्रेडेंशियल क्या होना चाहिए। भाई ये सब इन्फॉर्मेशन लगेगी तो आप कैसे लेके आओगे, तो आप ये सब काम आपको एसक्यूएल एडमिनिस्ट्रेटर करके देगा। तो एसक्यूएल एडमिनिस्ट्रेटर क्या करेगा, यहाँ पर राइट क्लिक करेगा। राइट क्लिक करने के बाद वो न्यू डेटाबेस बनाएगा।
न्यू डेटाबेस बनाएगा तो सपोज मैं न्यू डेटाबेस का नाम रख देता हूँ विजन रख देता हूँ, सपोज विजन, सिक्योरिटी विजन का विजन रख देता हूँ और मैं इसको ओके कर देता हूँ। सो डेटाबेस में इतना ही रहता है कि सिंपल मैंने राइट क्लिक करके डेटाबेस क्रिएट किया और यहाँ पर मेरा डेटाबेस क्रिएट हो गया। ओके, अब इसको ऑथेंटिकेट करने के लिए मैं क्या करूँगा, सिक्योरिटी में जाता हूँ, सिक्योरिटी में लॉगिन में राइट क्लिक करके लॉगिन पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं डाल देता हूँ सिक्योरिटी, सपोज मैं डाल देता हूँ सिक्योरिटी, ठीक है। और कैसा ऑथेंटिकेशन रखा, विंडोज ऑथेंटिकेशन और सिक्योरिटी। सो यहाँ पर विंडोज ऑथेंटिकेशन का मतलब होता है कि आपके एक्टिव डायरेक्टरी में सिक्योरिटी नाम का कोई यूजर नेम रहेगा तभी आप उसमें लॉगिन कर सकते हो, अगर वो नहीं रहेगा then you won't be able to log in. एक तो ये कंडीशन रहेगी। दूसरा रहेगा आपका SQL Authentication. तो मतलब इसी एसक्यूएल में आप ऑथेंटिकेशन करने के लिए एडमिनिस्ट्रेटर आपको एक यूजर नेम और पासवर्ड क्रिएट करके देगा। तो यहाँ पर सिक्योरिटी हो गया और यहाँ पर मैं एक छोटा सा पासवर्ड रख लेता हूँ। ओके, यहाँ पर भी मैं थोड़ा सा ये क्रिएट हो गया। यहाँ तक काम आपका कंप्लीट नहीं होता। ये करने के बाद आपको सर्वर रोल देखना पड़ेगा कि आपको क्या सर्वर रोल देना है। डीबी क्रिएटर देना है तो डीबी क्रिएटर तो वो डेटाबेस क्रिएट कर सकता है। सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर देना है मतलब वो डेटाबेस से रिलेटेड कुछ भी चेंजेस कर सकता है। He has full rights for the particular database, okay, not other database, because मैं इस पर्टिकुलर उसको जो डेटाबेस दे रहा हूँ, सो यहाँ पर मैंने सर्वर रोल में ये परमिशन दिया, प्लस यूजर मैपिंग में जब मैं जाऊंगा तो पूछेगा कौन से डेटाबेस में he can do any modification, so मैं उसको विजन दूंगा, then only user mapping होगा, तभी वो लॉगिन करेगा और इस डेटाबेस विजन डेटाबेस से वो कोरिलेट कर पाएगा, otherwise he won't be able to log in into that database. और यहाँ पर पब्लिक दिया तो मैं यहाँ पर डीबी ओनर देना है या फिर सिस्टम एडमिन देना, जो भी देना है वो कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर उसको ओके करता हूँ। Now he is done. अभी क्या करेगा, एक एक समझ लिए एक एक पल के लिए मैं कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रहा हूँ। नाउ यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटर, यहाँ पर डेटाबेस एडमिन का काम खत्म हो गया। सपोज मैं एक एप्लीकेशन एडमिन हूँ। एप्लीकेशन एडमिन जब you know he he is creating, he is installing any applications, और उस टाइम पे उसको वो क्रेडेंशियल पूछता है, ऑथेंटिकेशन पूछता है कि आपको किस डेटाबेस में रखना है। तो वहां पर वो नाम रखेगा डेटाबेस का, ठीक है। सबसे पहले डेटाबेस का नाम डाल देगा। डेटाबेस नाम डालने के बाद उसको यूजर नेम पासवर्ड डालना पड़ेगा। तो यूजर नेम क्या है, हमने अभी क्या रखा, विजन, और यहाँ पर मैं पासवर्ड डाल देता हूँ। ये मैंने पासवर्ड डाल दिया और ऑथेंटिकेशन मैंने एसक्यूएल रखा और I click on connect. Sorry, password यहाँ पर मिस हो गया, सो, यहाँ पर फिर से पासवर्ड डालता हूँ।
और मैं कनेक्ट पे क्लिक करूंगा। तो देखते हो यहाँ पर मेरे को क्या आ रहा है, can not connect, can not connect to win this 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 login fail to M S A. अभी ये क्यों आ रहा है, इसका देखिए, इसका एरर देखिए आप one eight four five six, ये एरर मेरे को आ रहा है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि अगर गूगल में सर्च करेंगे, इसका मतलब होता है ये मेरा जो आ, सर्वर है ना, ये ऑथेंटिकेट नहीं कर पा रहा है इस डेटाबेस को, विजन वन और आ, जो क्रेडेंशियल है क्यों नहीं कर पा रहा है, चलो देखते हैं हम क्या होता है। मैं अभी फिलहाल के लिए इसको कैंसिल करता हूँ। अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर राइट क्लिक करता हूँ और राइट क्लिक करने के बाद मैं इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाऊँगा। तो यहाँ मैं प्रॉपर्टीज़ में जाता हूँ और यहाँ सिक्योरिटी में जाता हूँ। सिक्योरिटी में देखिए मेरे पास क्या है, विंडोज़ ऑथेंटिकेशन मोड है। सो, ये जनरली बहुत इंपॉर्टेंट रहता है देखना, ये सब सेटिंग्स जो रहती हैं आपको कोरिलेट करना पड़ता है कि विंडोज़ ऑथेंटिकेशन। सो जब विंडोज़ ऑथेंटिकेशन है then how can I log in with S Q L credential, I can not do that, right. So मेरे को यहाँ पर विंडोज़ प्लस एसक्यूएल दोनों लेना रहेगा। ये लेने के बाद मेरे को ओके पे क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर मैंने ओके पे क्लिक किया। अब ये करने के बाद फिर से मैं राइट क्लिक करूंगा यहाँ पर and I need to restart M S S Q L services. तो मैं यहाँ पर येस करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, restart and then click yes. So यहाँ पर मेरी सर्विस रिस्टार्ट हो रही है। So let this service be restarted, service restart हो गई है, ठीक है। ये ग्रीन आ गया, यहाँ देख रहे हैं ना आप, ग्रीन, इसके पहले रेड में आ रहा था, ग्रीन आ गया। अभी मैं यहाँ पर कनेक्ट करता हूँ डेटाबेस में, फिर से लेता हूँ यहाँ पर एसक्यूएल डेटाबेस में और यहाँ पर विजन डालता हूँ, vision and my credential. So अभी भी मेरे को ये सेम एरर आ रही, तो भाई क्यों आ रही है मैं देखता हूँ। यहाँ पर मैं तो सब कुछ ठीक डाल रहा हूँ। मैं फिर से इसको कैंसिल करता हूँ और मैं देखता हूँ कि प्रॉपरली मैंने किया है कि नहीं किया। हो सकता है शायद मैंने प्रॉपरली नहीं किया हो। सो, यहाँ पर मेरे को एसक्यूएल तो आ गया है। एसक्यूएल आने के बाद मेरे को और नेविगेट करना पड़ेगा कि some changes which I yet to do it. मैं यहाँ पर एक बार चेक कर लेता हूँ। ओके, सो यहाँ पर मैंने चेक किया है, जो मैंने यहाँ पर देखा है कि जो हमने फिक्स किया था यहाँ पर राइट क्लिक करके एंड you know properties में, which is very very important, वो तो करना रहेगा। लेकिन यहाँ पर मैंने जो चीज चेक करके देखा है, जो मेरे को समझ में आया है कि जो विजन मैं एज अ क्रेडेंशियल यूज़ कर रहा था, vision is my database. And अगर मैं लॉगिन पे जाता हूँ यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर मैं लॉगिन पे जाता हूँ तो लॉगिन पे मैं देखता हूँ कि security is my user name, security मैंने यूज़र नेम बनाया था। तो अभी मैं कनेक्ट करता हूँ, राइट। देखिए मैं आपको यहाँ पर लाइव दिखा रहा हूँ कि ऐसी ही मिस्टेक्स होती हैं छोटी छोटी। सिक्योरिटी पे मैं डालता हूँ और यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड डालता हूँ and see it's asking for to change the password. तो मैं यहाँ पर पासवर्ड चेंज करता हूँ।
ठीक है, उसके बाद मैं ओके करता हूँ and then I am good to good. So what was my mistake, मैं यहाँ पर क्या कर रहा था, मैंने यहाँ पर जो सिक्योरिटी से लॉगिन नहीं कर रहा था, मैं मैं विजन से लॉगिन कर रहा था, that's why I was getting this error. उसके अलावा जो मैंने सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताई है कि यहाँ पर ऑलवेज राइट क्लिक करने के बाद आप जब सिक्योरिटीज़ पे जाते हैं तो ये एसक्यूएल Authentication होना बहुत ज़रूरी है, otherwise you won't be able to log in. ठीक है, इतना समझा। ये तो मेरे पास ऑलरेडी सेटिंग था, so we are easily able to log in, right. And uh, मैंने यहाँ पर आपको बताया कि डेटाबेस कैसे क्रिएट करते हैं, यूज़र कैसे क्रिएट करते हैं, और अगर आपको एरर आती है तो उससे कैसे करना है। उसके अलावा भी आपको कुछ अलग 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 एरर आएगी तो आपको क्या करना है, हमेशा या तो आप, आपके डेटाबेस जो डेटाबेस बनाया है, डेटाबेस में आप राइट क्लिक करके आप प्रॉपर्टीज में देखिए कि प्रॉपर मैपिंग है कि नहीं है। ओके, प्राइमरी है, यहाँ पर आप परमिशन में जाके देखेंगे तो यस पब्लिक है, रोल है, सिक्योरिटी यूज़र भी क्रिएटेड है। Then आप आपने जो लॉगिन बनाया है सो उस लॉगिन पे भी जाके देख सकते हो कि प्रॉपरली मैपिंग है कि नहीं है। ये सब चीज़ देखने देखने के अलावा ये देखिए प्रॉपर सर्विस सर्वर रोल और यहाँ पर मैपिंग है कि नहीं है। ये करने के बाद आपको सर्विस को रिस्टार्ट भी करना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। आपके एसक्यूएल की जो भी सर्विसेज रहती है आप उसको रिस्टार्ट करेंगे then it it actually works. Okay, so ये यहाँ पर देख लिया। अभी मैं उसको नेक्स्ट आपको बताने वाला हूँ you know port related. So ये सबसे इंपॉर्टेंट रहता है। तो मैं यहाँ पर एसक्यूएल मैनेजमेंट पे जाता हूँ, कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट। यहाँ पर मैं जनरली क्या करूँगा, अगर आपको फिर भी एरर आ रहा ऑथेंटिकेशन से रिलेटेड, सो मतलब क्या है आपके सर्वर और जहाँ पर सर्वर क्रिएट है और आपका सोर्स और डेस्टिनेशन के बीच में port one four three three open है कि नहीं है। सो यहाँ पर मैं यहाँ पर मैं मेरा M S S Q L server है, ये T C P I P जो देख रहे हैं ना, ये हमेशा बाय डिफॉल्ट डिसेबल रहता है, तो इसको आपको राइट क्लिक करके यहाँ से इनेबल करना रहेगा। एक बार इनेबल कर दिया then you you need to go to properties and I P address पे जाएंगे। I P address पे जाने के बाद यहाँ पर बाय डिफॉल्ट जीरो जीरो रहता है और डायनेमिक कुछ तो पोर्ट रहता है, तो डायनेमिक पोर्ट को रिमूव करके यहाँ पर टी सी पी पोर्ट को आपको वन फोर थ्री थ्री डालना है, then only it will work fine. And same you need to do it here also. दोनों टी सी पी आपको इनेबल करना है, यहाँ पर I P पे जाना है एंड then यहाँ पर देखो डायनेमिक पोर्ट है, तो मैं डायनेमिक पोर्ट को यहाँ क्या करूँगा, रिमूव कर दूंगा। डायनेमिक पोर्ट को जो मेरा डायनेमिक पोर्ट दिया है मैं इसको रिमूव कर दूंगा, I don't need it, and one four three three रखूंगा एंड then मैं यहाँ पर ओके करूँगा। ठीक है, ये ओके कर दिया। अब यहाँ पर राइट क्लिक कर किया मैंने, रिफ्रेश करता हूँ। ठीक है, इतना कुछ रहता है सेटिंग इसमें, इसके अलावा कुछ नहीं रहता। मैं ना इसके अलावा बंद कर देता हूँ इसको। Then आप यहाँ पर फिर क्या कर सकते हैं, एक और एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। जैसे आपको नया डेटाबेस क्रिएट करना है, सो आप यहाँ पर एक नया डेटाबेस बना देंगे, जिसमें यहाँ पर कुछ अलग हटके बता दें। सपोज मैं बनाता हूँ, डेटाबेस का नाम है अभिषेक, ठीक है, अभिषेक अंडरस्कोर डी बी, ये डेटाबेस बना दिया मैंने, यहाँ पर ओके कर दिया।
अब डेटाबेस तो बन गया मेरा। अब इस डेटाबेस में लॉगिन करने के लिए मेरे को एक लॉगिन क्रेडेंशियल बनाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, अभिषेक बस रख देता हूँ। तो डेटाबेस हो गया अभिषेक अंडरस्कोर डी बी और अभिषेक, और यहाँ पर मैं SQL Authentication लेता हूँ और यहाँ पर मैं पासवर्ड डाल देता हूँ अपना। ओके, पासवर्ड डालने के बाद सर्वर रोल में देखता हूँ, सर्वर रोल मेरे को जो भी देना है आप देख सकते हो। यूजर मैपिंग आपको क्या रखना है, आपको विजन वन में भी क्रिएट रखना है और अभिषेक डी बी में भी क्रिएट करना है, then you can do that and I will click okay. So यहाँ पर देखो मेरे को क्या एरर आ रही है, यहाँ पर बोल रहा है कि पासवर्ड जो है ना वैलिडेशन फेल हो रहा है। ऐसी एरर आती है, आपको पूरे पूरा पढ़ना रहेगा और उसके बाद ही आपको डालना रहेगा। मैं यहाँ पासवर्ड चेंज करता हूँ, okay, then I will click okay, ये मेरा हो गया। Now I यहाँ पर मैं डेटाबेस पे जाता हूँ, SQL Authentication लेता हूँ और यहाँ पर मैं सेलेक्ट करता हूँ अभिषेक और यहाँ पर मैं पासवर्ड डालता हूँ। Now it will prompt me for the new password. यहाँ पर मेरे को नया पासवर्ड के लिए बोल रहा है, मैं यहाँ मैं पासवर्ड डालता हूँ। So this is how you can play with your S Q L server, right. उसके अलावा डेटाबेस अच्छे से बनाएंगे, यूजर नेम पासवर्ड अच्छे से रखेंगे, सर्विसेज प्रॉपर स्टार्ट करोगे और T C P I P connectivity proper रहेगी, then probably आपको कोई इश्यूज नहीं आएंगे। उसके अलावा भी अगर आपको कुछ इश्यूज आते हैं तो वो परमिशन रिलेटेड रहते हैं। यस, अगर आप फिर भी लॉगिन नहीं कर पा रहे हो तो परमिशन रिलेटेड है, आपको डेटाबेस एडमिन को बोलना पड़ेगा कि मेरे को क्या परमिशन है, मैं डेटाबेस क्रिएट कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ, राइट, और आ, मैं डेटाबेस में कुछ राइट कर सकता हूँ कि नहीं राइट कर सकता हूँ। सो ये सब इंपॉर्टेंट रहते हैं। As an administrator you should you should know these all things, right. Alright, so दोस्तों इतना ही वीडियोस में। आ, आशा करता हूँ ये वीडियोस आपको पसंद आया होगा और प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट्स करना तो ना भूलिए कि अगर कुछ और इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए so definitely I will help you out in that. Thank you so much guys and you have a wonderful day.